नमस्कार श्वागत है आपका आपके साथ मैं हूसर भी शर्मा और मेरे साथ है मेरी सही होगी में नाक्षी जोशी मौसम बदल गया है पहाडों के बाद अब मैदानी इलाकों में भी ठंकासर दिखने लगा है और इसके साथ ही कई लोगों को ठकान, सरमे दर्द, आलस सिर, अखेलापन, बेचैनी और छोटी छोटी बातों को लेकर भी टेंशन, काम में मनना लगने की भी दिक्कत होने लगी है पूरी तरह स्वस्थ होने के बाद भी अगर आपको ऐसी परेशानी हो तो सतर्क हो जाएए हो सकता है आप सीजनल डिप्रेशन की गिरफ्ट में हो और इसका आपको अंदाजा भी नहीं हो सकेगा बिलकुल सर्वी सर्दियों को डिप्रेशन बढ़ाने वाला मौसम कहा जाता है सर्दियों के दिन मूट डल करने वाले होते हैं अगर आपको स्क्रेफ टेंशन की परेशानी है तो आप सीजनल अफेक्टिव डिफॉर्टर के शिकार हो सकते हैं ये एक रेर डिफॉर्टर है महिला और पुरुष दोनों पर ही इसका बराबर अफ़र होता है खास्तोर पर यंग और एडल्ट महिलाओं को अपनी गिरफ्त में ज्यादा लेता है एक सर्वे के मताबिक करीब 40% महिलाएं सर्दियों में डिप्रेशन महसूस करती है उन्हें अंधेरे कमरे में रहना अच्छा लगता है हर वक्त नींद आती रहती है सुिसाइट के खयाल तक आते हैं और चुड़चुड़ा पन बहुत आम है लेकिन मिनाक्षी ये बात आप बिल्कुत सही कह रहे है जरूरी है ऐसे में कि हम ना सिर्फ अपने शरीर का पूरी तरह से ख्याल रखें बलकि मेंटल हेल्थ के लिए भी यौगिक और आयूरवेदिक उपचार करते रहें और देखिए अब स्वामी रामदेव भी हमारे साथ जुड़ चुके हैं स्वामी दी बहुत-बहुत स्वागत है आपका आज वाकि कुछ चीजों को समझने की जरूरत है योग अभ्यास के साथ-साथ की मेंटल हेल्थ कितनी जरूरी है देखो सुर्भी जी मिनाक्षी जी प्रथम तो आप दोनों बहनों को बहुत प्रणाम यहाँ डिप्रेशन के लिए स्ट्रेस एंजाइटी के लिए एक तरीका तो यह चल रहा है जिसको सिरोधारा बोलते हैं दूसरी सिरोधारा हम घरेलू सिरोधारा भी बताएंगे दूसरा इस बचे ने कोरोणा को तो हरा दिया था लेकिन यह भी आवसाथ की डिप्रेशन की चपेट में आ गया था इसको हम तेजस तेल हम से जिसमें तिल का तेल, सरसों का तेल, बादम का तेल, अकरोट का, जैतुन का तेल सारे जो तेल हैं वो मिश्रित हैं और यह 100% नेचुरल है इसकी मसाज चल रही है अब भेंग इसको बोलते है मैं समझने की जरूरत यह है कि अनुलोम मिलोम तो करी रह करो भीटा मैं आपको यह बताना चाहरा हूँ और यह सब चीजें यहाँ पर उपलब्द हैं कि यह डिप्रेशन होता कैसे और कैसे निकला जाता है अब जैसे इसका नेवी में सेलेक्शन हो गया था अब इसको सिर में दर्द होता था बाबाब आपने भेजा नहीं इसको अब तब से डिप्रेशन में है कि मेरा नेवी में सेलेक्शन हो गया था सिर्दर्द के कारण से मेरा सेलेक्शन हो गया तब से इसको डिप्रेशन और माईग्रेन पे इन सिर्दर्द दोनु चालू है अब इसको मैं ठीक कर रहा हूँ मैंने का बेटा एक अवसर नहीं जीवन में जीवन बहुत बड़ा है मैं बिना नोकरी वाला और मैंने लाखों लोगों को नोकरी देती हूं क्यों परिशान है और ये बावड़ा जो है ये बीडी सिग्रेट शराप पेने लाग गया था अरियाने गाएगे जद्जर का है जद्जर नहीं बो मेट में आ गया था अब तो ठीक कर दिया इसको थोड़ा ऐसे पुछकार रहा हूं अब दो बाते कहके योगा भ्यास सुरू करूंगा देखो ये है कहना बीटा ओशन है ये अब इसको भी डिप्रेशन हो गया था और ये इसकी दूसरी बहना प्रग गया ये तो MBBS डोक्ट कर लिया था ये देखो पूर आप काट के ये काटना भी बड़ा हिमत का काम है क्या हो गया था जी सामी जी मुझे एकशली थोड़ा पढ़ाई का और और भी काफी सारी चीज़े थी जिससे मैं निकल नी पारी थी फिर में तो पढ़ाई और कुछ छूटी छूटी चूटी ये उलजने आ गई थी उसी से गवरा गई ये बेटी और एंबीबेस डॉक्टर होगी आप तो कहती मेरे को इसी योग आववेद नैच्रोपैथी की सेवा देने हैं पूरा कंप्लीट कर लिया ना अब यह उससे बाहर निकल गई है ये निकल करके बैठी वीशले एक्जाम वह हां से योगा करते हैं हसके दिखा अब तो यह मस्ता है कितने अच्छी बात है ये ये और तेरे को क्यों गया थे बहुत बड़ा उधारन फ़ामी जी आज आपने रखा पर दीदी और दीदी इस प्रेशन से निकलना आफसान नहीं होता है दीदी से में को मोटिवेशन म बैठा है ये भी सीविल सेर्विसीज की तैयारी कर रहा है कामयाब निवा डिप्रेशन हो गया क्या करें इसके लिए आज योग भी हो रहा है यज्जे भी हो रहा है और इसके सारे उपाएं ये मसाज भी हो रहा है सारी चीजे हो रही है ये अभी बताता हुआ अमा आगे बढ़ जाता हूं उपाय क्या है उपाय है सुबह उठकर के उठते ही तो धर्ती माता को प्रणाम करना चाहिए ऐसे उठते ही धर्ती माता को प्रणाम करूं माता भूमी पुत्रू हम पृथिव्या है मैं धर्ती माता की संतान हूं मैं भगवान की संतान हूं मेरे भीतर सामने ऐसे ही आना चाहिए इसका इसकी धार और ऐसे अर्गे देरा चाहिए मन्हें सूर्य के ऊपर की तरफ यह लोटा है फिर इसकी धार निकल रही है और इसके बीज से मैं सूर्य का त्राटक कर रहा हूं ये सूर्य का ऐसे त्राटक करना चाहिए और इससे डिप्रेशन अवसाद दूर हो जाता है अब देखो ऐसे अब तो इतना सूर्य उद्ध काफी हो चुका तब भी मैं सूर्य को देख सकता हूँ क्योंको मैं सूर्य का त्राटक करता हूँ सूर्य का थ्राटक करने से और सूर्य का ना कर पाएं तो दीपक का भी थ्राटक बताएंगे और हमारे हाँ सुबह उठकर के संख बजाते थे आप लोग अपना भसरी का अनूलोब विलोम करते रहो संख बजाने से भी पूरा प्रणायम भी होता है और साथ ही इसकी जो दिव्य धुनी तरंगे रिकलते हैं उससे डिप्रेशन अवसाथ दूर होता है ओमकार की वेद की गायत्रियादी की जो पवित्र धुनिया होती है उससे भी अवसाथ दूर होता है स्वामी जी आपकी लंग्स केपासिटी तो बहुत अच्छी है लेकिन अब ये भी बता दीजे ये छोटे-छोटे बदलाव क्या माइने रखते हैं हमारी इस दिन चर्या में और कैसे ये emotional balance, depression की ओर ले जाता है क्या उपाय किये जा सकते हैं इसको लेकर इसके लिए सबसे पहले तो चलो बच्चो खड़े हो जाओ और जो एक दो ठाड़े से हैं तगड़े से पहले तो तु या इसने सिर्पे कफन बांध रखा आजा फिर त्राटक भी बताएंगे दूसरे उपाई भी बताएंगे देखो करो बच्चो योगी जोगिंग सुर्णमस्कार धंडबैठक करने चाहिए एक बार पूरा अपने आपको ठका लो सुब उठ करके पसी न निकाल लो धरती माता को प्रणाम त्राटक शंक बजाना अभ्यंग शिरोधारा और जिनके पुरे शरीर में कश्ट है अब इसको आईबियस डिप्रेशन एक साथ हो गया अभी मसा पूरा बन गया स्टीब थोड़ी देर में बन जाएगा तो यह लंबे लंबे श्रासों के साथ करो सब ऐसे जिसको जो कर पाएं ऐसे सो सो बार ऐसे किया सो बार ऐसे किया करो तुम भी सब आजाता है और इसको मैं सेंटिफिक लिए एक्स्प्लेइन करता जो ऐसे तेज एक्सिसाइज करते हैं कोई भी दोड़ना खेलना योगिक एक्सिस जोगिंग सुर्य नमस्कार देखो ऐसे तो अपने आप प्रोलेक्टिन काटिस और एसी टेस अड्रिनलीन यह स्ट्रेंस आर् जाते हैं प्रोलेक्टिन काटिसोल एसी टीएस यह सब कमा जाएंगे इंडर्फिन इनका फिल इंसीर टोन डॉपमेंट बढ़ जाते यह तो साइंटिफिकली प्रोवन टूथ है तो यह जो भी करें ऐसे पहले धीरे-धीरे बाद में तेजी से रिदम के साथ संगीत के साथ यह अभ्यास करें और हमेशा पॉजिटिव विचार रखे हमारे सामने हमेशा नेगेटिव चीजें भी रहेंगी लेकिन अपना ध्यान हमें नेगेटिव चीजों के और नहीं लगाना पॉजिटिविटी देखनी है हर चीज में आप अच्छी चीज भी देख सकते हो बुर गिलास आधा भरा हुआ है तो कुस कहेंगे आधा भरा हुआ हुआ कुस कहेंगे आधा खाली है यह जो नेगिटिव अपरोच है हमें इसको निकालना पड़ेगा अब जैसे मेरे साथ है ज़वां कर रहा है इसका बिजनेस वे अपर ठीक चल रहा है लेकिन धहरिये नहीं है धिरज नहीं है जराइसा कोई कायदे तो इमोसिनेल बैलेंस बिगड़ जाता है घुसाने लगता है धिरज छोड़ देता है जगड़ा करने लगता है या तो दूसरे का सिर फोड़ने की तैयारी कर लेता है आपनी क्यों भवाई क्या नाम है पलाश पलाश फलाश तो यह तो ये ऐसे ये तो मैंने प्रतीकातमक बताया है मैं रोज बोड़ता हूँ 25-25-50 पचास बार ऐसे जवानों को पूरा अपने आपको थका लेना चाहिए मैं पूरा थकाता हूं ऐसे अपने आपको भी पूरा इबर सुबह पसी न निकालता हूँ अभी तो दूसरी बार निका लेगा, उसको इतना ठक जाएगा, कि अपने आप ही नीद आ जाएगी उसकी, ऐसे, ऐसे, ये, ये आप ज़से ये जवान है, अब ये कैसे इसको डिपरेशन हो सकता है, ना नौपत आएगी, लेकिन स्वामी जी, इस थौट प्रॉसेस को कैसे बदले, स्वामी जी उस थौट प्रॉसेस को कैसे बदला जाए, जब इंसान अपनी बहतरी के लिए भी कुछ नहीं करना चाहता होता, और यही वज़ा है, हिम्मत हार देना, जरसल जो आप कहते हैं, अब उसी को बदलने की बात कर रहे हैं, तो जाओ, अब देखो, एक तो मैंने ये बताया, ऐसे जवान यहां पर बहुत सारे, जवान बच्चों को डिप्रेशन हो रहा है, और कुछ भी घर पर नहीं है, कही बार ऐसा अगरे सब कुछ ठीक है, अब जैसे बहनी आए, पांच दिन सोई नहीं कुन सी आओ, इधरा, अब कोई तखलिफ नहीं, घर में, परिवार में, पती, पतनी म सास ससुर में कोई दिक्कत नहीं, बैठो, लेकिन निद्री आरी, यहां, यहां करो, आप भी करो भी टैस, यह अभ्यास करते करते में बताना चाहरा हूं, कई बार, यह करे मेरे को पता ही नहीं लग रहा, पांस दिन तक सोई नहीं, पागल जैसी हो गई, अब यहां दो दि होते हैं, बड़ी प्रतिकूलता हैं संघर्ष होते हैं, वो भी मेरे पास हैं एक्जामपल है, एक बेटी आई वे यहां, यूके से, उसके, ससुर साब की मृत्य होई किसके, ससुर जी की मृत्यों के बाद में, उसको भी बराऊंगा, वो उससे बाहर नहीं निकल पार, यह ह दुखसान का दुख, अपमान का दुख, बहत रहे के असफलता हूं के प्रतिकूलता हूं के दुख, यह मैं इसलिए करा रहा हूं, यह अभ्यास, सीधा ब्रेन और नर्वस सिस्टम का स्पाइनल कोड का संबंध होता है, सेंटर नर्वस सिस्टम, परेफिर नर्वस सिस्ट मरकट आसन यह सब कंधर आसन तक सेतु बंध आसन भी उसको कहते हैं वह तक सारे आसन रोज करें और अब कित्रे घंटे सो पारी बेटे यह अभी तो चार पांच घंटे सो पारी है अभी है सवामी जी कोई कोज नहीं पता था अच्छा सवामी जी क्योंकि यह मेडिसन के बात कर दी है तो इसी से जुड़ा मेरा एक सवाल था टेन एम जी का दे दिया वर तो उसका आधा लेली फिर भी नीन नहीं आ रहे थी तो मैं तो बहुत लेगी सची में पागल हो जाओंगी मैं कुछ कह रहे थे हाँ मिनाक्षी जी आप यह जो लोग करने के लिए जो लोग दवाई खाते हैं या फिर जाएंटी डिप्रेशन पिल्स लेते हैं उसका भी क्या बुरा असर होता है क्योंकि कई बार डॉक्टर्स तक यह कहते हैं कि आप यह पिल्स तो ले रहें लेकिन और जैसे मैं कहा रहा था ना उल्टी पुल्टी आदते मत डालो जैसे बच्चा जो है बीडी सीगर्ट शराब के आदत पढ़गी थे अब उसकी 100% छूट चुकी है लेकिन यह जो दवाया है यह भी नशे की दवाया देते भुजांगासन के दो अभ्यास कर रहें अभी त 10-20 बार से लेकर के 25-100 बार तक कर सकते हैं हम यही करवाते हैं फिर ब्रेन को रिलक्स करने के लिए सिरोधरा कराते हैं पूरी बोड़ी को रिलक्स करने के लिए या बक्से में बैठा करके स्टीम देते हैं बोड़ी को रिलक्स करने के लिए फिर अभ्यंग मसाज बोलते है इसको अंगरी जी में ये देते हैं फिर उसको अरोम तहरापी देते हैं अरोमा अलग रएट प्रकार के अरोमा ऐच आज यह तो यहां पर टो आप्झण के नेच्वरिल पॉस्बल य कोई इतरो नहीं लगाते हैं अरोमे थैह। भी प्मेडिशन भी इसमें काम करते हैं मैंने सारे जो पाए है हमें अपने से जोड़ते हैं हम जैसे अपने से दूर होते हैं confidence को देते हैं या संघर्षकों से प्रितिकोलताओं से मुकाबला ने कर पाते हैं कई बार सरीर में कुछ ऐसा हो जाता जैसे बेटी मेरी साथ कह नहीं मानसी इसको कोई कश्ट नहीं था घर में परिवार में विजनिस में व्यापार में दोरों परों में पीसे फासला और अचानक जह है बोड़ी की के अंदर माइंड के अंदर थोर्स के अंदर ऐसा कुछ आ गया नकारात्मक्ता आ गई ऐसे कुछ अपने आप जो है डाउन हो ग कर लेते हम लोवर कॉंसें से हाइर कॉंसेंस में आजाते हैं नेकिटीवटी से एकदम पॉजिटीवटी पर आते हैं और इसके साथ यह हुआ इसको कई दिनों से जोड़ा पूचिशार की पहर केड़ी को देखो सब करो सब सवामी जी आपने बताया मालिश, टीमबाद, शिरोधरा और सूर्यक वर्क देना ये छोटे-छोटे बदला डिप्रेशन में जो लोग हैं उनको मदद कर सकते हैं लेकिन मेरा सवाल आपसे यह है जो लोग इनके साथ हैं अगर घर में कोई डिप्रेशन में है तो उनके कैसा होना चाहिए कि उन्हें भी कुछ बातों का ख्याल रखना चाहिए ए अ सब परिवार के लोगों का उसके साथ बहुत माधूर या पूर प्रेम पूर विभार होना चाहिए उसको आत्मियता के आशक्ता होती उसको दुद्कारना नहीं चाहिए ये बात में विशेश रूप से कहना चाहता हम सीधे लेड़ चाहें तो निश्चित रूप से इस दिप जेंटरिनर्वस सिस्टम को ठीक करने के लिए भी हम उसको थोड़े गिफ्ट देने चाहिए एक तो घृप संद हो ऐसा खाना खिराओ जो पसंद हो ऐसे उसको वस्तर दो जैसे उसको पसंद हो एसे उसको घूमने के लिए दो उसको डांस पसंद है उसको सोम पसंद है संगीत पसंद है जो भी उसको पसंद है उसको थोड़ा मदद कीजी मरकटासन के दो अभ्यास तो चोटी-चोटी भाते हैं और सबसे बड़ी बात उसके साथ प्रेम कीजी है तो मैं बात यह कह रहा था मरकातासन के यह तीन अभ्यास फिर इसके बाद अर्दः पॉन्मक्तासन और देखो यह यह मर्कातासन है फिर देखो इसे पॉन्मक्तासन या अर्धपोर मुक्तासन जिनको सिर में गर्दन में बहुत जादा दर्द है कमर में बहुत जादा दर्द है वो सिर न उठाए बाकि वह ऐसी कर ले बाकि ऐसी कर ले ऐसी ही फिर यह कंधरासन यह इतने अभ्यास तो आसनों के जरूर करो रहे के अभ्यास दस वीस बार कर सकत कि शासों के नियंतरन के साथ करें स्वासों पर नियंतरन आने से मन पर नियंतरन आ जाता है हठी योग का एक बहुत बढ़ा सूत्र है चले वाटे चलं चित्तं निश्चले निश्चलं भवेद तो यह मैंने एक एक्जम्पल दिया अब यह चार-चार गंटा भी आ करके सो रही है हाँ इसमें हम बखाने की और पोस्ट जाने की खीर भी बताते हैं मेधावटी बताते हैं बादा म्रोगन पताते हैं सिरोधरा कराते हैं जन्नेती कराते हैं वो भी सब यहां पर इसका हो रहा है तो अभी तो काफी ठीक होगी है जा बिटा अब सीर्शासर बता रोग उनको नहीं करना चाहिए यह शीर्शासन और यह सर्वांगासन यह बहुत यह एंटी डिप्रेशन है यह एंटीजिंग एंटी स्ट्रेस मेधिशन का काम करता सर्वांगासन शीर्शासन अहलासन चक्रासन जो कर सके तो और अची बात है इसी जिससे यह जितना बन पाए उतना जरूर करें और मैं कहा रहा था छोटे छोटे बदलाव अब जैसे त्राटक है अब यह बस्त्री का कपाल भात यह लोलों बिलों प्रणायम भी करेंगे और साथ में देखो त्राटक है अब क्योंकि सूर्य उद्र हो चुका है मैं तो कपाल भाति और अनुलों बिलों के साथ जिनको सूर्य का त्राटक करना हो तो हमने धूब बत्ती अलगलग प्रकार के ओशधियां डाल करके एक बड़ा त्राटक यहां तयार कर दिया है और एक छोटा त्राटक यह दीपक से तयार कर दिया है तो दीपक से या ऐसे जो है यह हमने मसाल वाला बड़ा त्राटक कर दिया है तो जो किसी भी कारण से भोर में जल्दी उठ नहीं पाते है ट्रेन में होते हैं प्लेन में होते हैं ड्यूटी आवर्स में होते हैं उस समय या किसी दिन कोहरे के कांड से बादलों के कांड से सूर्य का त्राटक न कर पाएं तो ऐसे यज्जी की जोती जागरित करके यज्जी की जोती का त्राटक करें कबाल भाति और अनुलोम बिलोम के साथ विदेशों में जहां सूर्य उद्धा बहुत कम होता है आजकल के खास करके योरोप के देशों में तो वहाँ पर बहुत बड़ा बल्ब जलाते हैं घरों में और उससे डिप्रेशन दूर करने की कोशिश करते हैं यह हमारे जो तोर तरीके है यह प्राकृतिक तोर तरीके है जिसम्म ओश धी है जड़ी बूटियों के द्वारा अगनी प्रज्वलित करके हवन करते हैं तो यह हवन भी हो रहा आज हम हवन भी करेंगे अंतमे ओम भूर भुष्वा तत्सवित और वरिंड्यम भर्गो देवसे धीवई धेवन अप्रचो दया तो बिना पलक जबके मैं ऐसे दस मिनट तक तराठक कर लेता हूँ और मुझे तो कोई तकलीप नहीं है कोई कश्ट नहीं है जिनको कश्ट है वो छोटे छोटे परिवर्दन अपने जीवन में लेकर के आए पचास साल के बाद मेरी आँखे भी थोड़ी सी कमजोर हुई थी जो जैसे इसके उपर इतने बारीक अक्षर हैं ये पहले मैं नहीं पढ़ पाता था अब इतने बारीक अक्षर भी मैं आराम से पढ़ लेता हूँ कि इसके अंदर जो है बादाम, रोगान, जैतुन, तेल, अक्रोट का तेल, फिर इसके अंदर जो है ये सूरज मुकी तेल, फिर इसके अंदर तेल, मुंग फली तेल, और एरेंड तेल, ये सारे तेल मिला करके में त्राटक किया जननेती का भ्यास इसको बढ़ा दिया है पहले में रूज नहीं करता था त्राटक तो मैं आपको छोटी-छोटी उपाय बताता हुआ यह बता रहा हूं सबको अनुलों बिलों करो बच्चे सब सबको अनुवें बिलों करना है स्वामी इसकता सुझा आपका ये शो देख रहे हैं और वो कह रहे हैं कि उनके भाई खाली रहना पसंद करते हैं बहुत चिड़चड़ा पन उनमें आ चुका है और हर वक्त मोबाइल पर लगे रहते हैं कुछ अच्छे खयालात भी नहीं है और उल्टे पुल्टे खयालात आते हैं इसलिए वो यही कोशिश करते हैं कि वो हमेशा अकेले रहे जैसे सुर्भी कह रही है ये मोबाइल पर लगातार लगे रहना ये तो बहुत से लोगों की समस्या है और मैंने ये देखा वो लोग ज़्यादा चिड़चड़े भी रहते हैं चो लगातार मोबाइल पर रहते हैं ये भी एक बिमारी है और उसके अंदर जो रेडिशन निकलते हैं और उसके अंदर जो बहुत नेगेटिव थौट्स बहुत नेगेटिव ओमोशन्स को देखते रहते तो मैं हमेशना कहता हूँ ये जो दिमाग में बुरा-बुरा सोचते हैं आँखों से बुरा-बुरा देखते हैं कानूं से बुरा-बुरा सुनते हैं फिर बुरी-बुरी चीजे खाने पेने के आदत उससे पूरे सरीर के उपर इंद्री उपर मन पर चित चेतना अत्मा पुरे अस्तितों पर वुरा पढ़ाओ पड़ता है तो मैं आपको बता रहा था एक उपाई ये भी है ऐसे पूरा देखो श्टीम दे दिया जाता है अब इसके पूरे शरीर में कष्ट है कॉलाइटी से लेकर के स्ट्रेस इंजाइटी डिप्रेशन से लेकर के ये सब चीजों से घर गया था अब इसको श्टीम दे दी गई है और इसके माथे के उपर ठंडे पानी का तोलिया रख देते ये जो उपाए हैं ये बताते हुए मैं एक बात बताना चाहरा हूँ तुम में भी मोबाइल वाली अडिक्शन कितने लोगों को था एक तो ये जो मैंने काए तो दारू पिने लग गया था और वीडी सिग्रेट शरापी ने लग गया था अब तो ये सुधर गया है पूरा ठीक हो गया ये डिप्रेशन भी दूर कर लिया इसना स्वामी जी इससे जड़ा भी एक सवाल आ रहा है राजेश कुमार आपका इस बाप तुरा पहले मोबाइल देखते किस ने मेसिच किया किस ने कॉल किया क्या हो रहा है फेज़बूक पे स्वामी जी फिलहाल आपी का ये शो देखते हुए एक दर्शक सवाल पूछना चाहते हैं स्वामी जी राजेश ये पूछना को भी नशे की बहुत आदत हो गई थी और वो अपने में ही सोचते रहते कई बार कोशिश की गई उनके नशे की आदत को खत्म करने की लेकिन पूरा परिवार परिशान रहा क्योंकि वो भी अकेले में रहना पसंद करते थे मैं झाले भी आपन खाली पन सुना पन ऐपनी भी तरीका पूर्णत अधूरा पन समहसुस करते हैं इंक्प्लीटनेस ये खाली पन शुना पन दूर हो जाता है जैसे व्यक्ति मैंने का ना तेज दोड लगाता है, सुरुनमस्कार करता है, दंड बेठा करता है, प्रणायम करता है, यह लड़का है, तीन-तीन बज़े तक क्या करता था? मोबाइल पर इंटरनेट ब्राउजिंग अगेरा, नीद नहीं आती थी, आप क्या हल है? अब तो यहाँ पर आके ठीक है, अभी तो सुबह साड़े तीन बज़े उड़ जाता हूँ, पहले जब यह जिस समय तक जागता था, उस समय उड़ जाता है, क्यों खेत्री उमर है? अभी मेरी 29 उमर है, 29 उमर है, और अब नेद अच्छी आपी? आपी अब अच्छी थी, यह तो वैसे ही, तेरे को डिप्रेशन क्यों हो गया? मेरे लास्टे टेंथी तो पूरे सालम कहीं जानी पायते, और फिर लॉक्डाउन हो गया, तो पूरा बहुत लंबा पीयर हो गया था, घर से भाणिया को, और उस स्ट्रस देश को फिर ए पिंपल्स भी आगे इस्मे त कांते ले पहलो बेरा के साथ लगा ले ना यह ठीक हो जाए ता पर मुझे काफी आराम है कि मैंने सर्वांगासन और शीर्शासन स्टार्ट कर दिया था शीर्शासन करती है करो पूर में दिवार के साथ और सर्वांगासन करने लग गई हेर फाल भी रोक लिया और अपना डिप्रेशन भी दूर कर लिया ये थुड़ी ज्यादा प्रॉब्लम है इदर आओ बाकी मैं इसलिए छुट छुटी बाते बता रहा हूं ये एडिक्शन क्या है जो चीज बार बार करते हैं उसके आदत पढ़ जाती है तो एडिक्शन बना हूं ये यो कैसे आई हाँ मेरे फादर इन लौ की डेथ हो गई थी करोना की वज़े से और हम उन्हें पहली मतब स्थार्ट हम लॉकडाउन की वज़े से उनसे मिल नहीं पाए और जब उनकी डेथ हो गई तो उनके बाद उसके बाद भी हम उनको आखरी बार भी नहीं आती थी जब मैं इंडिया आई तो मभी मुझे यहां पे लेकर आई अब केतनी दिन होगे हैं मैं यहां पे साथ दिन के लिए हूं और अभी कितनी दिन होगे हैं अभी मुझे पांच दिन होगे हैं तो अभी अभी नेंद आती है अब नेंद आती है मुझे पहले मेरे को र अब देखो, छोटी सी गुडिया है ये, अब इसको यहाँ, जो यहाँ योगा भ्यास कराते हैं, करनायम भ्यान कराते हैं, उसमें लग गई, क्या नम बताया है? आपने ध्यान की बाद की फ्वामी जी, इसे से जुड़ा हुआ हमारा अगला सवाल भी है और इसको अब वापस रिदम आ गई है, तो ऐसा जब कुछ हो जाए, तो जीवन को थोड़ा सा, एक बार घर से बाहर निकलो, ऐसे सानों पर आ जाओ, जहाँ पर अपने कुछ बड़े रहते जो हमें मार्ग दर्शन दे सकते हैं, तो अब साक्सी, अब अच्छी अब तेरे को मंत्र का अस्वर भी क्या जब्रेशन को दूर भगाने में कारगर होता है, क्योंकि आपने कहा कि ध्यान से आप बहतर हो सकते हैं, तो ओंकार ध्यान और गायत्री मंत्र का अस्वर इस पर भी बताएं कुछ, हाँ, कपाल अभाती, अनुलोम बिलोम के बाद आओ सब, सब लो तो मुख बंद करके, कान बंद करके, स्वास बरके, नाद की आउंकार का, तो नाद योग अताज्या चक्र में ध्यान करते हैं, तो जैसे बार सुर्य हो देता है, यसे अंदर सी सुर्य हो दा होता है, भ्रामरी के बाद उदगीत, दोनों हाथ घुटनों पर, लंबा गहरा शास बरके ओम बोलते हैं, ओमकार ध्यान, ओमूमूमूमूमूमू अम् बीच में लंबा गहरा श्वास रिया ओंकार का ऐसे पाँ साथ दस मिनिट तक जब कर सकते हैं फिर ओंकार की ध्यान के साथ गाईत्री ध्यान इसको वाचिक जब कहते हैं और बाएर बोले नहीं इसको उपांस्टू जब कहते हैं और फिर मन ही मन जब करनाा और फिर अंदर से जब धुछल जाती है अजपा जब हो जाता है तो ऐसे गाहित्री और आंकार का ध्यान अपने मन को एक सान विशेश पर टिका लेते, इसको धारणा कहते हैं, देश, मन्दर, सित्थ से धारणा, तत्रप्रतेक, तारता, ध्यान, तदेव, अर्थ, मात्म, ने भास्म, सरुप, सब्स्षर्ण, वेव, समाधी, त्रह, मेकरता, सयम, तज्यात, प्रज्यारोक, टेरों की निरन्दृता स्यम और प्रज्यालों अंदर शे कालों प्रकाश प्रकाश प्याइश पैदा होता है और जिवाल का इव हमनी दधियारे में प्रकाश सब्सक्राइब छृथ शचल तो होता ऑς्ट गाहित्री का ध्यान मोन ध्यान इसको कई विपस्षणा कहीं प्रेक्षा- कहीं ध्यानियोग एसे अलग लग इसको प्रतिप्रसभयोग शिवय हो व्योग ऐसे नाम दो लाटा है लेकिन इससे हमारे सारे विकार तक्द बीज निर्वीज हो जाते हैं, सारे रोग और हम अपने सत्व में, अपने सुरूप में प्रतिष्ठित हो जाते हैं, ये भी बहुत जनुदी हैं, उंकार गाईत्री ध्यान में नाक्षी जी, डिप्रेशन के लिए आउसाद के लिए सुरुपीज़ बात कह रहे हैं और कह रहे हैं कि चपकर भी बहुत आते हैं, ऐसे में आज आप क्या बनाकर बताने वाले हैं जो डिप्रेशन के मरीजों के लिए फाइदेवन साबत हो? हाँ, देखो, डिप्रेशन में कबजोरी भी आती है, और ये सीजनल डिप्रेशन भी कुछ लोग ना, जैसे ही सीजन ओन हुआ सर्दी का, वो ओफ हो जाते हैं, इतनी कमजोरी फिल होती है तो उसके लिए जीवक, रिश्वक, रिद्धी, विद्धी, महमेदा, महमेदा, का पुरी, अश्वगंदा, शतावर, ये सफेद मुसली, ये जो ऐसे द्रव्य है, इसके लिए अश्वर्ग, चौन, या शतावर, अश्वगंदा, सफेद मुसली, चौन हम उपलब्द कराते हैं, बादाम, अखरोट, ये रात को विगो करके, मुनका, अंजीर, ये रात को व साथ दूर हो जाता है, बादाम पाक ले ले, जिनको विटामिन साथ ये दूसरे तत्तों की भी कमी रहती है, तो पावर वीटा भी हमने उनके लिए तयार कर रखा है, ऐसे कमजोर प्राणियों के लिए, और बात अच्छा होता है, इसमें, मखाने और साबुद जो है, इसक सिरोधारा के और अभ्यंग के और साथ में ही स्वेधन के अलग लग ओशदियों से, ये तो चली रहे हमारे सब यहां पर चिकित्सक हैं, डोक्टर हरप्रीत और डोक्टर खनाक ये सब करवा रहे है, यह हमारे हमन चल रहा है, गाहित्री मंत्र से, ये सब तो करें करें, अभर शान, तो इस सूरिया भी मुख को करके प्रणायम करने में लगा हुआ है, अब घर में कैसे करें, तो घर में देखो, अब सिर के ऊपर डालो अब इसको, थोड़ी ठंड़ है, लेकिन से, यहां डालो, यहां थोड़ी से आगे हो थोड़ी से आगे हो, अब यहां, किसी को स्पेसली करना हो तो दूट ला रहा है उसके अंदर और तेल डाल सकते हैं तो ये पांच मिनट तक ऐसे सिर के उपर टंकी खोड़ लें आप हमारा चला लें एक दाम फास किरास हो जाएगा ठटवेगे तो बद कर दे रहा है तो ये आप बता रहा हूं देखो जिर को बहुत जादा निंदने आती है तो प्याज खा लिया करें सलात के रूप में अब ये जो पोस्ट दाना एक पोस्ट दाने को रात को भिगो दिया अच्छे से दूल भी गया है अब ये पोस्ट दाना इसको थोड़ा सा भून करके और ये अत्वा रात को भिगो करके जैसे भी करना चाहें उसको ऐसे डाल दिया और यह इसकी जबरदस्त खीर तयार हो जाते हैं जिनको भी डिप्रेशन उनको यह खीर खिलाते हैं यह पोस्त दाना और यह मखाना यह जबरदस्त काम करती है तो जिनको भी यह दिक्कत हो उनको यह पोस्त दाने की और यह मखाने की खी खिर खिलानी चाहिए मैं खिर बना रहा हूं तब तक आप कल का प्रोग्राम बता दीजिए सवामजी एक खास संदेश जरूर हम चाहेंगे कि आप उन तमाम हमारे दर्शकों को दे जो इस वक्त आपको देख रहे हैं क्योंकि ये लाइफस्टाइल में बदलाव बहुत जरू नहीं देते हैं इच्छा ना होने पर भी योग करें और हमेशा आपने आपको दिव्यता से सकारात्मक्ता से भरके रखे भोर में उठते ही मैं इश्वर की संतान हो मैं रिश्यों की संतान हो गोतम कणाद जैमने पाने ने पतंदरी भगवान राम किर्ष्ण शिव का मैं एक अनंत ज्यान अनंत सम्वेदना अनंत शक्ति विद्य व्यूगता इश्वरे संपन आत्मा हो मुझे अपने आपको जानना है जगाना हो अपने जीवन में पूर्टा पाना है तो सुबह उठकर के योग करें कर्मयोग करें और उत्सांस अपने आपको भरावा रखे सारे अंधेरे छटते चले जाएंगे सारी प्रतिकूलताएं सारे जंजावाद सारे संकट अपने आप मिठ जाएंगे और फिरे कोई थोड़ा बहुत संकट बज भी जाए तो योग के साथ यज्जी भी कर लो तो निश्चित रुपसी जीवने में आप वीजे ही बनेंगे ओमत्रंबकम यजामहे सुगंधिंपुष्टि वर्धनम और वारुकमिवबंधनान मृत्योर मुक्षी हमामृताथ स्वाहाद साप रोकों से और मृत्यों के भी पार चले जाते हैं यह हमारी संस्कृती है बहुत बहुत शुक्रिया स्वामी जी और बहुती सरल उपाय आपने बताए मिनाक्षी आपने भी हमारे दर्शकों को बताया कि आसानी से हर को यह कर सकता है थोड़ा सा कॉंसेंट्रेट करने की जरुरत है थोड़ा सा अपने लिए वक्त निकारने की जरुरत है जितना इमोश्तल इंबालंस है सभासानी से ठीक किया आ जा सकता है बहुत-बहुत शुक्रिया स्वामी जी धन्यवाद छोड़ से प्रेक के लिए महीं आपर रुखना है दीवाली पर अपने संसदिये शेतर वारा नसी को क्या गिफ्ट देने वाले है प्रधान मंतरी नरेंदर मोधी जानी के प्रेक के बाद